आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे Japan human experiment unit 731, the famous unit 731 क्या है ये हम देखेंगे। अभी तक हमने नाजी के ह्यूमन एक्सपेरिमेंट की बात की थी, नाजीज ह्यूमन एक्सपेरिमेंट, और अब हम जापानियों की बात करेंगे। World war II में आपको बहुत जापान की पोजीशन क्या थी वो मैं आपको समझाऊँगा, फिर एक बहुत ही बढ़िया बैकग्राउंड दूँगा जो आपको बहुत काम आने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पे चेक की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने एक बेहतरीन किताब लिखी है दोस्तों, फेलियर टू ट्रायम्फ। आप StudyIQ की वेबसाइट से इसको प्री बुक कर सकते हैं। दोस्तों StudyIQ का ऐप आ गया है, मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं और StudyIQ के जितने कोर्सेज हैं सबको यहाँ पे कंसोलिडेट किया गया है, तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो ये है क्या unit 731 या डिटैचमेंट है 731? 6 स्क्वायर किलोमीटर में फैला दोस्तों, 150 से ज्यादा बिल्डिंग्स थी इसमें, ठीक है। ये जो unit था, इन बिल्डिंग्स में ह्यूमन एक्सपेरिमेंट होते थे, इंसानों के ऊपर प्रयोग किए जाते थे। किस तरीके के? बायोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट होते थे। बीमारी डाल दी, उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। और बीमारियाँ भी दोस्तों ऐसी ऐसी, टाइफॉइड, सिफिलिस, गनोरिया, जो ये सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है। नेजी जो थे कम से कम ये सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज जो है उसका एक्सपेरिमेंट नहीं करते थे। जापानी तो इनसे दो कदम आगे, जापानी पूरे पागल थे, जापानी ना एकदम सरफिरे थे। इनकी जब आप कहानी पढ़ेंगे कि इन्होंने क्या किया है World War II में, आपकी रूह कांप जाएगी। आप मेरा लेक्चर देखिएगा रेप्स ऑफ नैनकिंग पे, ठीक है, पता चलेगा आपको कि जापानियों ने क्या किया है, ठीक है। देखिए आप कर्मों की तो सजा आपको मिलती है। अब डेफिनेटली ये तो कोई जस्टिफाई नहीं कर सकता कि जो जापान के साथ हुआ वो सही था, वो तो गलत था। बहुत लोग मरे दोस्तों, बेगुनाह लोग मारे गए उसमें, ठीक है। लेकिन जापानियों ने हद से ज्यादा क्रूरता दिखाई है। आपको मैं एक चीज बताता हूं, जापानी जो थे वो एक बहुत बड़ा बायोलॉजिकल बॉम्ब बना रहे थे, ठीक है। वायरस डाल दो बॉम्ब में, मिसाइल छोड़ो, खेल खत्म। अमेरिका के ऊपर इसको छोड़ने की तैयारी थी। सैन डिएगो कैलिफोर्निया, सितंबर 1945 की तारीख चुनी गई थी कि हम ये बायोलॉजिकल वेपन छोड़ेंगे अमेरिका के ऊपर। अगर ये हो जाता तो समझिए जो हाल नागासाकी और हिरोशिमा का हुआ वो उस समय कैलिफोर्निया का होता, लेकिन इससे दो हफ्ते पहले जापान ने सरेंडर कर दिया था, तो बच गया था, वरना एक बहुत बड़ा केमिकल अटैक हो जाता। लेकिन अमेरिका ने जो किया वो भी गलत था। अमेरिका ने तो 6 अगस्त 9 अगस्त को नागासाकी हिरोशिमा पे न्यूक्लियर बॉम्ब, आज तक का इकलौता न्यूक्लियर अटैक जो अमेरिका ने किया जापान के ऊपर। इसीलिए जापान जो है, अमेरिका जो है वो जापान को इस समय अपना छाता देता है। छाता मतलब जापान जो अमेरिका का अम्ब्रेला है उसमें जापान आता है, मतलब अमेरिका जापान को प्रोटेक्ट करता है। 1945 के बाद से दोस्तों मेजी रेस्टोरेशन, ये जो imperial japan था 1947 में खत्म हुआ, ठीक है। उसके बाद अमेरिका प्रोटेक्ट करता है कि एज अ प्रायश्चित हमने तुम्हारे ऊपर बॉम्ब गिराया, हमको बहुत ज्यादा दुख है, तो आज के बाद तुमको कोई मिलिट्री रखने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो जापान की कोई मिलिट्री नहीं है, जापान की कोई आर्मी नहीं है। जापान इसीलिए आज बहुत ही समृद्ध देश है, एशिया का एकमात्र डेवलप्ड कंट्री है जापान, क्योंकि उसको इधर बॉर्डर की चिंता नहीं करनी होती है, क्योंकि अमेरिका उसको प्रोटेक्शन दे रहा है, ठीक है। अब हम थोड़ी जापान की बात करते हैं, ठीक है। ये unit आप समझ गए, ये 731 यहां पे एक्सपेरिमेंट किए जाते थे। ये बेसिकली 1937 से लेकर 1945 लगातार यहां पे एक्सपेरिमेंट किए गए और ऐसे बहुत सारे unit थे दोस्तों। Unit 100 था, unit 516 था, unit 1641 था, ढेर सारे unit थे जहां पे इस तरीके के एक्सपेरिमेंट किए जाते थे। ये basically war crimes against humanity, Japan के ऊपर ये आरोप हमेशा से ही लगते रहे हैं, ठीक है। और ये कहां था? ये चाइना में था। ये पिंगफैंग डिस्ट्रिक्ट ऑफ हार्बिन में था, जो कि नॉर्थ ईस्ट चाइना में सिचुएटेड है। तो ये unit 731 वहां था। अब ये चाइना का क्या रोल है, देखिए आप एक चीज समझिए, मैं आपको बहुत बढ़िया तरीके से बैकग्राउंड बताता हूं, ठीक है। जापान के बारे में अगर आपको वैसे बहुत अच्छे से जान, जानना है और एक एक डिटेल जाननी है तो आप StudyIQ पे ऐप डाउनलोड करिए, उसमें वर्ल्ड बैटल्स मैंने कवर किए, नाइनटीन्थ सेंचुरी की इंपॉर्टेंट बैटल्स, तो उसमें मैंने जापान की जो इंपॉर्टेंट बैटल्स है वो मैंने कवर किया, आपको पता चलेगा। पहले आप चाइना के बारे में जानिए। चाइना जो है उसकी बदकिस्मती ऐसी रही कि चाइना नाइनटीन्थ सेंचुरी में जितने युद्ध लड़े चाइना ने वो सब हारा, और हारा तो ठीक है, बहुत बुरी तरीके से हारा, चाहे वो दो ओपीएम वॉर्स लड़े गए हो ब्रिटेन के साथ। चाइना को ब्रिटेन ने नशे की लत लगा दी थी, और जब भी चाइना बोलता कि अब इस नशे की लत तुम्हारे ओपीएम, ये जो तुम हमको अफीम भेज रहे हो ये अब नहीं चलेगी, ठीक है, और अब हम तुमसे युद्ध करेंगे, ब्रिटेन हटा देता था उसको। ब्रिटेन चाइना दो ओपीएम वॉर्स हुए और ब्रिटेन ने हराया, और चाइना कुछ कर नहीं सकता था। चाइना में दोस्तों एक्सटर्नल इंफ्लुएंस बहुत ज्यादा था, बाहरी ताकतें चाइना पे बहुत ज्यादा हावी थी भैया, इसीलिए तो 1899 में बॉक्सर रेवोल्यूशन हुआ, उसकी जो नींव है कि यहाँ पे चाइनीज जो जो थे उनका मूड खराब हो गया। उन्होंने बोला कि अगर हमारे एम्पायर जो है, मतलब जो हमारे एम्परर हैं, ठीक है, वो अगर इससे नहीं डील कर पा रही है तो हम डील करेंगे। तो यहाँ पे चाइनीज ने, चाइना वालों ने हथियार उठा लिए थे, लेकिन उसके बाद जापान, अमेरिका और ये फ्रांस, ये सब एकजुट होके चाइना को दबा दिया। इसको बॉक्सर रेवोल्यूशन मैंने कवर किया ऐप में, आप देखिएगा, उसके नाम से जाना जाता है। बहरहाल तो चाइना सारे युद्ध हारा। चाइना का आज का स्टैंड इसीलिए इतना एग्रेसिव है। 1949 किसी ने नहीं सोचा था चाइना में कम्युनिज्म आएगा, क्योंकि चाइना का इतिहास ऐसा है ही नहीं। चाइना का इतिहास हिंसक नहीं है दोस्तों, चाइना का इतिहास बहुत ही अच्छा है। चाइना में सिक्स स्कूल ऑफ फिलोसफी का जन्म हुआ, यिन यांग फिलोसफी का जन्म हुआ, कन्फ्यूशियस यहाँ से आए, लाओजू यहाँ से आए, वो सब मैंने कवर किया है दोस्तों। बड़ा पीसफुल रहा है इनका जो पूरा, और बहुत लोग इनकी टीचिंग्स को मानते हैं बाकायदा। चाइना से दोस्तों मेरिटोक्रेसी का जन्म हुआ, चाइना से पेपर करेंसी आई। आपने देखा होगा ज्यादातर जो इन्वेंशन हुए ना वो चाइना में ही हुए, क्योंकि चाइना एक बहुत ही समृद्ध एम्पायर था। अगर चाइनीज एम्पायर की बात करें दोस्तों तो बहुत ही समृद्ध था और बड़ा ही हाई क्लास एम्पायर था, समझ रहे हैं। यहाँ पे जो लोग थे ना, जब मंगोल इन्वेजन हुआ था नॉर्दर्न चाइना पे, तो चाइना वाले बड़े हाई क्लास थे, बड़े हाई सोसाइटी वाले माने जाते थे, ठीक है। तो चाइना ऐसा था, लेकिन वक्त जैसे जैसे आगे बढ़ा और जैसे जैसे फॉरेन इन्वेजन हुए चाइना पे, फॉरेन इन्फ्लुएंस हुए, चाइना गरीबी में गया। और मैं आपकी चाइना के बारे में आपको क्यों बता रहा हूँ, इसलिए क्योंकि जापान को समझने के लिए आपको चाइना को समझना जरूरी है, ठीक है। तो चाइना ने सारे युद्ध हारे। अब इधर जापान में क्या हो रहा था, जापान में आता है 1868 में मेजी रेस्टोरेशन, जिसपे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है। और जापान की इकोनॉमी पूरी बदल जाती है, जापान की इकोनॉमी को खोल दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे जापान बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो जाता है। इसको कहते हैं imperial japan, जो कि 1868 से लेकर 1947 तक चला। सब कुछ एम्परर के अंडर, और एम्परर पूरी ताकत एम्परर के पास आ गई। और यहाँ पे फॉरेन इंफ्लुएंस भी बहुत ज्यादा था। जापान ने अपनी आर्मी बनाई, बड़ी ताकतवर आर्मी। जापानी बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, इनका दिमाग बहुत तेज होता है। और जापान ने चाइना को इन्वेड कर दिया, और यहीं से ही प्रॉब्लम हुई। फर्स्ट साइनो जापानीज वॉर, इस वॉर का इतना ज्यादा इंपैक्ट था, एक साल भी नहीं चला दोस्तों। 1894 से लेकर 1895 तक जापान ने चाइना को हरा दिया। जापान अब एक्सपैंड करने लगा, और इसीलिए मैं आपको चाइना के बारे में बता रहा था, चाइना इतना कमजोर हो गया था कि वो अपने आप को बचा ही नहीं पाया। और फिर जापानियों ने चाइना के ऊपर बहुत ज्यादा जुल्म किए। उसके ठीक 10 साल बाद रशिया से युद्ध हो गया 1904 और 1905, इधर ये जापानीज रूसो वॉर, और इसने जापान ने रशिया को भी हरा दिया। खत्म, खेल खत्म। जापान बहुत ताकतवर, सातवें आसमान पे इनका कॉन्फिडेंस, चाइना इनके कब्जे में, कब्जे में इन द सेंस कि चाइना का ज्यादातर रीजन इनके कब्जे में।
अब यहाँ पे 1937 आ जाता है। 1937 आते आते जापान की बहुत, जापान बहुत ताकतवर हो गया था, ठीक है। 1932 में दोस्तों सर्जन जनरल shiro ishii ने बोला, जो कि चीफ मेडिकल ऑफिसर थे जापानी आर्मी के, उन्होंने बोला कि एक ऐसा हम सेंटर बनाते हैं जहाँ पे हम एक्सपेरिमेंट कर सके, एक इस तरीके का बायोलॉजिकल unit हमको बनाना चाहिए। अब उस समय ये ईशी unit और वकामत्सु unit में डिवाइडेड था, ये भी एक बहुत बड़े डॉक्टर थे, ठीक है। लेकिन अगस्त 1940 में इसी unit को बाद में unit 731 बोला गया, epidemic prevention and water purification department of quant forces. अब आप खुद ही देखिए, नाम देखिए, इन्होंने अपनी पहचान छुपाने के लिए कि यहाँ पे ह्यूमन एक्सपेरिमेंट हम नहीं कर रहे हैं, वाटर प्यूरिफिकेशन डिपार्टमेंट है, बट एक्चुअली में यहाँ पे बाकायदा एक्सपेरिमेंट्स होते थे, ठीक है। तो 1937 में जापान की ताकत बहुत ज्यादा हो गई, जापान ने फिर से चाइना को इन्वेड कर दिया, और चाइना उस समय सिविल वॉर में था, है ना, इधर कम्युनिस्ट फोर्सेस और इधर चियांग काइशेक आपस में लड़ रहे थे। फिर से चाइना को इन्वेड किया, रेप्स ऑफ नैनकिंग, दिसंबर 6 दिसंबर 1937 में नैनकिंग पर अटैक कर दिया जापान ने, और अगले दो हफ्तों तक जापानियों ने चीनियों को काट डाला, गाजर मूली की तरह काट दिया जो भी चीनी थे, ऐसे पकड़ते थे उनको, जिंदा दफना देते थे, आग लगा देते थे, किसी को नहीं छोड़ा दोस्तों। महिलाओं के खिलाफ नाम ही है ना रेप्स ऑफ नैनकिंग, आप समझ ही लीजिए, मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है दोस्तों, लाखों लाखों लोगों से देख चुके हैं। अब चाइना पे हो गया जापान का कब्जा, ठीक है, फिर से दोबारा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि 1939 में world war 2 शुरू हो जाता है, और इधर जापान जो है बहुत बड़ी ताकत, अब जापान एशिया में एक्सपैंड करता है, ठीक है। और जापान जो इंपॉर्टेंट एरियाज हैं एशिया के, जो ब्रिटिश के पास है, वो छीनना शुरू करता है, स्पेशली साउथ ईस्ट एशिया में, ठीक है। तो यहाँ पे चाइना को जब 1939 में चाइना, जापानी जो फोर्सेस थी वो चाइना में थी, ठीक है। और जब 1937 में चाइना पे कब्जा किया जापानियों ने, पूरा कब्जा नहीं किया लेकिन जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स में कब्जा किया, वहाँ पे इन्होंने मेडिकल फैसिलिटीज बना ली और बहुत सारे यूनिट्स बनाए, ठीक है, जहाँ पे ये मेडिकल एक्सपेरिमेंट कर सके। World war 2 शुरू हो गया। अब ये लोग क्या करते थे, जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर होते थे, जो कैदी होते थे, ठीक है, स्पेशली सोवियत, इधर सोवियत जो था वो बाद में एलाइड फोर्सेस के साथ हो गया, और यहाँ पे सोवियत के जो प्रिजनर्स होते थे, जो उनके कैदी होते थे, उनको पकड़ के बाकायदा इन फैसिलिटीज में लाया जाता था, है ना। 30% जो लोग थे ना, जो कैदी थे, वो सोवियत थे, और इनके ऊपर बाकायदा एक्सपेरिमेंट किया जाता था। बाकी कौन-कौन थे दोस्तों जिनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जाता था? बाकी फिजिकली हैंडीकैप, जो बूढ़े होते थे, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती थी, बच्चों तक को नहीं छोड़ा।
नेजीज से ज्यादा जापान के एक्सपेरिमेंट खतरनाक होते थे, ठीक है। नाजीज भी इतनी ज्यादा बर्बरता नहीं दिखाते थे जितनी जापानी दिखाते थे। और ये एक्सपेरिमेंट करते क्यों थे? ताकि नई नई चीजें पता लग सके, जेनेटिक स्टडी कर सके, डीएनए को स्टडी कर सके, ठीक है। इधर नेजी का, इधर जो जर्मनी का, उनका जो मंसूबा था वो अलग था, ठीक है। लेकिन जापानियों का एक्सपेरिमेंट करने का एक ही मंसूबा था, जीत। हम किस तरीके से बायोलॉजिकल वेपन बनाएं और अटैक कर सकें। और इसकी जो कहानी वो 1930 में शुरू हो गई थी। और इसका सबसे बड़ा रीजन है चाइना का हारना, ठीक है। भले ही चाइना एलाइड पावर के साथ था, लेकिन जापान चाइना पे फुल ऑन एक्टिव था, ठीक है। अब इधर आपको पता ही है कि फिर 1941 में जापान ने पर्ल हार्बर अमेरिका को चुनौती दे दी, पर्ल हार्बर पर अटैक कर दिया, पूरा सेपरेट लेक्चर है। उसके बाद दोस्तों अमेरिका भी वॉर में आ गया, अब अमेरिका और जापान सीधा युद्ध में आ गए, ठीक है। अब दोस्तों ह्यूमन एक्सपेरिमेंट पे हम आते हैं। ये तो मैंने आपको पूरा बैकग्राउंड बता दिया, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा जापान कितना ज्यादा ताकतवर हो गया था, इधर चाइना का क्या हाल था, और चाइना में सारे एक्सपेरिमेंट चल रहे थे, तो जाहिर सी बात है लोग भी वहीं के ही होते होंगे। चाइनीज लोगों को लेके आते थे ज्यादातर इसमें, जैसा कि मैंने बताया, जो एंटी japanese होते थे, जो क्रिमिनल्स होते थे, जो कैप्चर्ड बैंडिट्स होते थे, जो होमलेस होते थे, जो मेंटली हैंडीकैप। हालांकि इसमें बहुत सारे लोगों को मारा गया है। एक स्टडी अभी सामने आई थी दोस्तों 2006 में, उसमें बताया गया कि तकरीबन साढ़े पांच लाख लोगों को मार दिया गया था ह्यूमन एक्सपेरिमेंट पे। इतने लोगों के ऊपर ह्यूमन एक्सपेरिमेंट किए गए थे। एक और स्टडी, अमेरिकन स्टडी आई थी, उसमें 2 लाख का आंकड़ा दिया है, लेकिन एक तो चीज पक्की है कि इसमें लाखों लाखों लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए गए थे, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे लोग शामिल थे, ठीक है, रिसर्चर्स हो गए, डॉक्टर्स हो गए, बैक्टीरियोलॉजिस्ट हो गए, ये सब एक्सपेरिमेंट करते थे। क्या एक्सपेरिमेंट? चिकन पॉक्स हो गया, स्मॉल पॉक्स। चिकन पॉक्स बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है, ये वायरस से होती है। वायरस से जो बीमारी होती है उससे एंटीबायोटिक वायरस से नहीं लड़ती है, ठीक है, वायरस से वो नहीं लड़ सकती, वो बैक्टीरिया से लड़ सकती है। तो जो बीमारी बैक्टीरिया से होती है उसका इलाज है, उससे एंटीबॉडीज लड़ लेंगी, लेकिन जो वायरस फैलाते हैं, तभी तो कोरोना एक वायरस फैलाता है, ठीक है। वायरस आइदर लिविंग बीइंग और नॉन लिविंग बींग्स, ठीक है। हालांकि डिबेट है कि वो जिंदा रहते हैं कि नहीं रहते हैं, वो डिबेट है बहुत बड़ी, उस पर फिलहाल हम नहीं जाते हैं, वो मेडिकल साइंटिस्ट के बीच में। लेकिन वायरस जो या तो एक्टिव होते हैं इनएक्टिव होते हैं, ठीक है। तो वायरस जो बीमारी फैलाते हैं उसको एंटीबॉडीज तो ठीक कर नहीं सकते। तो इन वायरस से जो बीमारियां होती हैं इससे इंसान तड़पता है, जैसे चिकन पॉक्स, ठीक है, मम्स, ये अपने आप ही ठीक होते हैं और ये बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। तो ये जो सारे एक्सपेरिमेंट थे यही जापानी करते थे, वायरस लेते थे, इंसान में डाल देते थे, इंसान तड़पता रहता था। और हां, आपको बता दूं कि जब ये सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते थे तो एकदम पीक पे ले जाया जाता था एक्सपेरिमेंट, मतलब जितना ज्यादा जो सब्जेक्ट होता था, जो पेशेंट होते थे, जितना ज्यादा उसको दर्द दे सको दो, इतने ज्यादा दर्द में भी क्या ये जिंदा रह सकता है, ऐसा होता था जापानियों का एक्सपेरिमेंट, ठीक है। इसमें सबसे बड़ी बात यह थी दोस्तों कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज के ऊपर एक्सपेरिमेंट होता था, सिफिलिस, गोनोरिया, इन सब के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जाते थे। अब इन पे एक्सपेरिमेंट कैसे होंगे ये जरा ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा सा हो सकता है आपको अटपटा लगे, ठीक है।
इसमें एक्सपेरिमेंट होते थे, एक पेशेंट लिया जाता था जिसको गोनोरिया या सिफिलिस हो, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होता है। अब एक इसमें लिया जाता था मेल, दूसरी ली जाती थी फीमेल। मेल को यहां पे होता था सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जैसे गोनोरिया, सिफिलिस, और ये बाकायदा इसको फोर्स किया जाता था कि इसके साथ शारीरिक संबंध बनाओ। मतलब औरतों को फोर्स किया जाता था कि आप शारीरिक संबंध बनाओ, यहां पे आपके पास कोई चॉइस नहीं, और अगर रेजिस्ट करते थे तो उनको मार दिया जाता था। तो इससे क्या होगा, जो ये डिजीज है वो औरत में भी चला जाएगा, जाहिर सी बात है। और यही देखा जाता था। तो सेक्सुअली यहां पे फोर्स्ड सेक्स की भी बात आई है। और हां, ये जो गार्ड्स होते थे इन यूनिट्स में, जो गार्ड्स होते थे, बलात्कार उनके लिए बहुत आम बात थी, है ना। बहुत ज्यादा मोलेस्टेशन होता था यहाँ पे। प्रेग्नेंट वुमेन्स के साथ तो दोस्तों बहुत ज्यादा बर्बरता की गई है, ठीक है। कुछ केसेस तो इतने हॉरिफाइंग है कि क्या बताएं। यहां पे दोस्तों एक और आपको बताता हूं कि यहां पे जो मदर्स होती थी, ठीक है, जो चाइनीज मदर्स होती थी, जो जापानी को जो, अ, मतलब सपोर्ट नहीं करती थी ज्यादा, और जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर, इसमें सोवियत्स भी थे, ठीक है, सोवियत फैमिलीज भी थी। तो क्या होते थे कि इनके छोटे-छोटे बच्चे होते थे, 5 साल के, 6 साल के। तो ये लोग क्या करते थे, पहले पेरेंट्स को मारते थे, पहले पेरेंट्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते थे बाकायदा, उसके बाद बच्चों को, बच्चे के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते थे, ठीक है। और बच्चों के ऊपर दोस्तों आपको बता दूं, बच्चों को जब ये एक्सपेरिमेंट करते थे तो उनको एनेस्थीसिया नहीं देते थे, उनको बेहोश नहीं करते थे, जिंदा रखते थे। जिंदा रखते हुए उनकी छाती चीरते थे, उनका दिल निकालते थे। इस समय जिंदा है, ठीक है, और बाकायदा सब कुछ कनेक्टेड है, ठीक है, बॉडी वैसे ही काम कर रही है। लंग्स निकालते थे, किडनी तक निकाल देते थे, ठीक है, और ऐसे मारते थे, मतलब तड़प तड़प के मौत होती थी एकदम लास्ट स्टेज पे। यहां तक कि दोस्तों ये क्या करते थे कि एक पार्ट लेते थे बॉडी का और दूसरी जगह लगा देते थे, है ना, और उसमें भी इंसान जिंदा रहता था। ईसोफेगस जो नली होती है ना, जो पूरा पेट तक जाती है, उसको निकाल के इंटेस्टाइन में जोड़ देते थे। अजीब गरीब, है ना, हाथ उखाड़ दिया, पैर उखाड़ दिया, बच्चों के साथ ही कर रहे हैं, बच्चों की बात बता रहा हूं। वीवी सेक्शन जिसको बोला जाता है, भयानक सर्जरी जिसको बोला जाता है, ये सर्जरी अजीबोगरीब सर्जरी परफॉर्म करते थे और कोई भी नहीं बोलता था, कुछ भी नहीं। बस इन ये जो, अ, अ, जो यूनिट्स थे, ठीक है, यहां पे ये एक तरीके से मरघट था, है ना, यहां पे बस लोगों को मारा जाता था, बहुत बुरी हालत थी और अभी तक किसी को कुछ भी नहीं पता। लेकिन दोस्तों मेन तो यही चीज था थी कि ज्यादातर टाइम क्या हो रहा था कि यहां पे बायोलॉजिकल वेपन भी तैयार किए जा रहे थे, उस पर भी एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे, क्या हम बायोलॉजिकल वेपन को तैयार कर सकते हैं कि नहीं। और बाकायदा केमिकल अटैक्स भी किए, चाइना पे बाकायदा केमिकल अटैक्स हुए, है ना, और यहां पे चाइना में बहुत सारी बायोलॉजिकल कैजुअलिटीज हुई हैं, ठीक है, कॉलरा, कॉलरा, कॉलरा से यहां पे बहुत ज्यादा लोग मरे हैं, टाइफॉइड से, और ये सब इंजेक्ट किए जाते थे बाकायदा, ठीक है। तो इस तरीके के बायोलॉजिकल बॉम्ब एक्सपेरिमेंट भी यहां पे किए जाते थे और किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता था।
दोस्तों ये 1945 तक चला है, 1945 तक चला है दोस्तों। और आप देख लीजिए ये जो कॉलरा, एंथ्रैक्स और प्लेग पे जो जो एक्सपेरिमेंट होते थे, इसमें बताया जाता है कि 4 लाख चाइनीज मारे गए जो सिविलियंस थे, इन सबके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जाते थे, ठीक है। तो 1945 तक चला है, लोगों को पता नहीं था, ठीक है। जब रेड आर्मी आई, ठीक है, जब सोवियत भी जापान के पास आया, क्योंकि अब तो जापान हार ही गया था, तो यहाँ पे सारे एविडेंस जो थे ह्यूमन एक्सपेरिमेंट के डिस्ट्रॉय कर दिए गए थे, तो इसीलिए ट्रायल्स नहीं हो पाए। बाद में ट्रायल करने की कोशिश की गई, लेकिन फिर अमेरिका ने बाद में इम्यूनिटी दे दी, क्योंकि मैंने बताया ना अमेरिका ने इधर जापानियों को थोड़ा सा रियायत दे दी थी कि हमने तुम्हारे पर बहुत गलत किया है, तो इनके प्रॉपर ट्रायल कभी हो नहीं पाए जो लोग इसमें शामिल थे। लेकिन दोस्तों ये चीज तो आप मान के चलिए कि इन एक्सपेरिमेंट्स में बहुत लोगों की जाने के, और ये एक्सपेरिमेंट जर्मनी से भी ज्यादा खतरनाक थे, है ना, ये जो ह्यूमन एक्सपेरिमेंट होते थे। तो मैं, मैं ये लेक्चर आपको इसीलिए बताता रहता हूं कि आप देख सकते हैं कि ये जो हिंसा होती है, जो सनक होती है, वो इंसान को पागल बना देती है, वो कहां तक चला जाता है। इसीलिए हमेशा हिंसा से दूर रहें। तो ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको पसंद आया होगा। इसमें पसंद आने वाली तो वैसे कोई बात है नहीं, बट फिर भी शेयर करिए इसको। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.